हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? कनेक्ट हो जाइए सारे के सारे जल्दी जल्दी आप लोग, और हम लोग हमारे आज के इस बहुत ही इंपॉर्टेंट से और बहुत ही वैल्यूबल से सेशन की जो है ना वो शुरुआत कर देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सा सेशन है हमारा आज का ये, और आप सभी को Radhe Radhe, a very good evening to all of you. अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ आप लोग जो है ना वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को रेगुलरली जो है ना नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, आ, आप लोग कोई भी कोर्स ले तो प्लीज़ मेरा COUPON CODE सुनील जो है ना वो ज़रूर यूज़ कीजिएगा ताकि आप लोगों को जो है ना वो मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। आइए हम लोग हमारे आज के इस सुपर इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं, और जहां पे आप लोगों को मैंने कल ड्रॉप किया था वहीं से ही आगे जो है ना हम लोग आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं। कुछ ये क्वेश्चंस हमारे जो है ना कल की क्लास में चल रहे थे, आपको याद आ रहा हो तो ठीक है ना। क्या था कि what is the mascot of Linux operating system, mascot क्या था लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का, ये क्वेश्चन ऐसे कल हम पढ़ रहे थे तो आपको याद आ रहा होगा। इसका सही आंसर हमने पेंगुइन बताया था, ठीक है ना। सो, आगे बढ़े तो कि the transfer of data from one application to another in a computer system is known as. जब आप एक एप्लीकेशन से लेके दूसरी एप्लीकेशन पे जब डेटा ट्रांसफर करते हो, computer के अंदर आप एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन पे जब भी डेटा ट्रांसफर करते हो तो इस टेक्निक को बोलते क्या हो, इसको बोलते हो डायनामिक डेटा एक्सचेंज बोलते हो आप लोग। ये क्या होता है आपका, ये होता है डायनामिक डेटा एक्सचेंज। एक जगह से दूसरी जगह जब आप डेटा ट्रांसफर करते हो तो ये डायनामिक डेटा एक्सचेंज कहलाता है। The unit of measurement of word length, word length का मेजरमेंट का यूनिट भी आप लोगों को श्योर मैंने बताया होगा। तो एक वर्ड जो होता है ना वो किसके बराबर होता है, एक वर्ड होता है डियर आप लोगों का 16 बिट के बराबर होता है। 16 बिट को आप लोग क्या कहते हो, 16 बिट को आप लोग जो है ना एक वर्ड के बारे में आप लोग जाना करते हो, ठीक है ना, वन वर्ड। कुछ एक ही क्वेश्चन हम लोग कल वाले एक बार रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है ना, आप उनको रिवाइज कर लेना साथ के साथ जरूरी है, और उसके बाद में नए क्वेश्चन अपने आप स्टार्ट हो जाएंगे ताकि कल की क्लास में आज की क्लास का थोड़ा लिंक हो जाए। पिछले पाँच सात क्वेश्चन रिवाइज करके फिर आपके आगे बढ़ा दूंगा। तो हाँ, एक वर्ड आ, क्या होता है, आप 16 बिट का क्या होता है आपका एक वर्ड होता है। और ये बात याद रखना कि बिट का फुल फॉर्म क्या होता है, बिट का फुल फॉर्म होता है आपका बाइनरी डिजिट होता है, ये भी याद कर लेना जी आप, ठीक है ना। क्या होता है आपका बाइनरी डिजिट, बाइनरी डिजिट को क्या कहते हो आप लोग, बिट ही कहा करते हो, तो इसका सही आंसर बिट ही है आपका।
Who invented email, ये भी हमने पढ़ा है, आपको याद आ रहा होगा, ठीक है ना, कि ईमेल जो है ना, ईमेल को इन्वेंट किसने किया है या ईमेल का आविष्कार किसने किया। तो ईमेल का आविष्कार किया है या ईमेल को जो इन्वेंट किया है ना, इन व्यक्ति का नाम आपको याद रखना है। देखो एक्चुअली उन्नीस सौ इकहत्तर की बात है, 1971 के अंदर ना एक पर्सन है जिनका नाम क्या है, सीवा आदुरई, ठीक है ना। सीवा आदुरई जो है ना, उन्होंने ईमेल का डिस्कवरी किया था। और ईमेल को भेजा किसने था, 1972 के अंदर जो है ना मेल को भेजा था। और भेजने वाले पर्सन कौन बताए थे मैंने आपको, भेजने वाले पर्सन थे आपके रो टॉमलसिन, रे टॉमलसिन जो है ना, ये इन्होंने ईमेल को भेजा था। तो that's why इस पार्टिकुलर क्वेश्चन का सही आंसर क्या था आपका, यही वाला ऑप्शन सही था आपका, ठीक है ना, वी ए सिवा आदुरई। और हाँ, बाकी ऑप्शंस भी वैल्यूबल है, लाइक विनीत सर्फ क्या थे, विनीत सर्फ क्या बताए हैं आपको मैंने, विनीत सर्फ बताए हैं फादर ऑफ इंटरनेट बताए हैं, यानी कि इंटरनेट के पिता जो है ना, आप अगर मुझसे पूछते हो तो विनीत सर्फ हैं आपके, ठीक है। जेम्स गॉसलिंग कौन है, जेम्स गॉसलिंग जो है ना ये फादर ऑफ जावा लैंग्वेज है, ठीक है ना, फादर ऑफ जावा, जावा के जो पिता है ना उनका नाम क्या रहेगा आपका, James Gosling, father of Java यही है आपके। और टिम बर्नर्स ली कौन है, टिम बर्नर्स ली जो है ना या फादर ऑफ डब्ल्यू डब्ल्यू कह सकते हो, ठीक है ना, father of W W W world wide web, 1989 के अंदर जो है ना इन्होंने डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया था, ठीक है ना। सर क्वेश्चन को हिंदी, एक बात बताओ यार, computer हिंदी में पढ़ोगे तो कैसे कर पाओगे आप, हैं? क्या चीज मैं ऐसी बोल रहा हूं, तुम ना यार ये बातें मत किया करो तो ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है ना। अगर तुम्हारा मास्टर तुम्हें जो है वो इंग्लिश में बोले, प्रॉपर इंग्लिश में पढ़ाए तो तो तुम बोलो। क्वेश्चन लिखा हुआ है हु इन्वेंटेड, ईमेल को बनाया किसने, ये बात बोल दी सर ने, एक्सप्लेन कर दी, एक एक चीज हिंदी में लिख दी, थोड़ी सी इंग्लिश का टच दो भाई, अगर नहीं आती तो भी देना सीखो। जॉब लगने के बाद में कैसे सर्वाइव कर पाओगे? मतलब मानो आप भारतीय हो, पर इतना भी क्या यार कि आप एक ही चीज की रट बांध लो, पहले से आपको थोड़ा बनना पड़ेगा। आप ना हर रोज ये कमेंट करते हो, मैं देखता हूं, आपको नोटिस करता हूं मैं, और एक आधा बाकी तो क्वेश्चन मेरी कोशिश रहती है कि इंग्लिश हिंदी दोनों रहे बाय लैंग्वेज, लेकिन कुछ एक क्वेश्चन की ट्रांसलेशन रहना रह जाए तो आप उसी क्वेश्चन पे तुरंत बोल जाते हो। ये बात थोड़ी ना होती है यार, पढ़ने थोड़ी ना आए हो तुम, तुम तो फिर कमियां निकालने आए हो। तुम ध्यान से पंद्रह मिनट बैठ के सुनो तो सही, ना समझ में आए तो कह देना कि यार समझ ही नहीं आया। तो कमियां निकालना छोड़ो, समझना सीखो अगर पढ़ने आए हो तो, अदरवाइज तो तुम्हारी सलाह की बात है भाई। चलो अगली बात पे आते हैं, processed data is known as, process किया हुआ डेटा क्या कहलाता है? देखो कोई भी क्वेश्चन हो चाहे मैं उसका तुरंत हिंदी बोलता ही बोलता हूं, मुझे अच्छे से पता है प्रोसेस किया हुआ डेटा क्या कहलाता है। काहे की इंग्लिश रहेगी भाई इसके अंदर। अब <clears throat> प्रोसेस किया हुआ डेटा में हमने कल पढ़ा था, इसको आप क्या कहते हो, इंफॉर्मेशन कहते हो। कल की क्लास में ये पढ़े थे हमने। हु इन्वेंटेड लॉगरिथमिक, ये कल वाले ही क्वेश्चन है, एक बार रिवाइज करवा रहा हूं मैं, जो अभी आए हैं उनको बता रहा हूं। लॉगरिथमिक का आविष्कार किसने किया था? जॉन नेपियर ने किया था, ठीक है ना। और रे टॉमलिंसन मैंने अभी बताया है, रे टॉमलिंसन किसके लिए फेमस थे आपको ये भी कल बताया था, ईमेल के लिए, ताकि कल वाली क्लास के एक बार दोबारा रिवाइज हो जाए तो पक्का हो जाए। Who, which of the following error are identify by the compiler? Compiler के द्वारा इनमें से कौन सी प्रकार की गलती को ढूंढा जाता है? कंपाइलर के द्वारा कौन सी गलती को ढूंढा जाता है इनमें से? तो कंपाइलर के द्वारा लॉजिकल एरर को पहचाना जाता है। कल ही की क्लास में मैंने आपको इसको बहुत ढंग से एक्सप्लेन किया था, अगर आपको याद हो तो। ए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब इंस्ट्रक्शन का ग्रुप जो है ना, एग्जीक्यूटेड डायरेक्टली बाय computer, जो computer अगर ठीक ढंग से समझ पाता है किसी चीज को तो वो समझ पाता है एक ही लैंग्वेज को, और वो लैंग्वेज कौन सी है आपकी, मशीन लैंग्वेज है, ठीक है ना। मशीन लैंग्वेज को computer ठीक ढंग से समझ पाता है आपका। How many layer are there in OSI model, ये कल की क्लास में मैंने बहुत डिटेल से समझाया था। ओएसआई मॉडल के अंदर टोटल कितनी लेयर होती है, तो ओएसआई मॉडल के अंदर टोटल सात लेयर होती है, ये भी समझा थे, समझे थे आप लोग, ठीक है। आइए अब आज की क्लास के क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो रहे हैं आपके, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आज के लिए ये है कि रोम इन computer साइंस, computer के अंदर रोम होता है, इस रोम का फुल फॉर्म क्या है? रोम का क्या फुल फॉर्म होता है बताइए। तो रोम का फुल फॉर्म आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं है बताना। रैंडम एक्सेस मेमोरी तो किसका होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी तो रैम का है, लेकिन रीड ओनली मेमोरी जो है ना आपकी, ये होता है रोम, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ना इस सवाल का ठीक है, रीड ओनली मेमोरी ये होता है आपका कौन सा, रोम, रीड ओनली मेमोरी। और रोम जो होता है ना, रोम में लिखे गए प्रोग्राम कौन से होते हैं आपके? रोम में लिखे गए प्रोग्राम, रोम में लिखे गए प्रोग्राम, रोम में कौन कौन से प्रोग्राम जो है ना आपके वो लिखे जाते हैं। तो रोम के प्रोग्राम को पहली तो बात कहते ही क्या हो, रोम के प्रोग्राम को कहा जाता है फर्मवेयर के नाम से जानते हैं, फर्मवेयर। रोम के अंदर जो भी प्रोग्राम लिखोगे आप लोग उसको आप फर्मवेयर कहोगे, पहली तो बात ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी ये है कि जो रोम होता है ना आपका, इस रोम के अंदर आप लोग प्रोग्राम होते कौन से, फर्मवेयर होते कौन कौन से। एक तो होता है आपका बायोस होता है। बायोस का मतलब होता है क्या आपका बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है ना, basic input output system, basic input output system जो है ना ये बायोस का फुल फॉर्म है। बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम ये फुल फॉर्म होता है किसका आपका, बायोस का। दूसरा आपका जो है ना यहाँ पे वो कौन सा आता है, बायोस के अलावा एक आपका पार्ट होता है जिसको कहते हो बूट लोडर आप, ठीक है ना, boot S T R A P strap loader, ठीक है ना, बूट स्ट्रैप लोडर होता है आपका एक। और ये बूट स्ट्रैप लोडर का मतलब क्या है, इसका भी मतलब आपका ये होता है कि computer का हार्ड डिस्क का डेटा प्राइमरी मेमोरी में ले आना। पर ये दोनों के दोनों प्रोग्राम किसके अंदर लिखे होते हैं, वो दोनों के दोनों प्रोग्राम रोम के अंदर लिखे होते हैं, याद रखिएगा। रोम यानी कि रीड ओनली मेमोरी, ये भी पॉइंट आप लोगों को यहां से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना।
हाँ जी बिल्कुल, रोम जो होती है ना एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है, ठीक है ना। रोम एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है, non volatile memory, non volatile memory होती है आपकी ये। नॉन वोलेटाइल मेमोरी का मतलब ये है कि ये एक प्रकार की स्थायी है, यानी कि ये परमानेंट मेमोरी है, ठीक है ना। इसके अंदर डेटा एक बार आ गया सो रहेगा ही रहेगा, डिलीट नहीं होने वाला है। जब तक लाइट रहेगी तब तक इसमें डेटा रहेगा, लाइट जाएगी तो ही डेटा जाएगा, अदरवाइज इसमें डेटा नहीं जाने वाला, मतलब लाइट सॉरी लाइट जाए चाहे ना जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डाटा इसमें हमेशा रहेगा। लाइट जाएगी डेटा जाएगा तो वो आपका रैम हो जाएगा। तो परमानेंट डेटा जिसमें एक बार आ, आ गया तो आ गया, रहेगा ही रहेगा, वो आपका कौन सा पार्ट है, इसको आप लोग कहते हो रोम, यानी कि रीड ओनली मेमोरी के नाम से जो है ना वो आप लोग जाना करते हैं। इसके बाद में अगली बात आती है इसके अंदर क्या कि जो आपके पास में आ, रोम होता है ना, रीड ओनली मेमोरी होता है, इसके लिए आप एक बात और भी याद रखिएगा कि आ, जो रोम है इसके टाइप हैं। जैसे इसके पास एक रोम है, एक इसके इसका टाइप होता है पी रोम, ठीक है ना, पी रोम। पी रोम का मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। एक इसका होता है आपका कौन सा, ईपी रोम, ठीक है ना, ईपी रोम होता है। ईपी रोम का मतलब होता है आपका क्या, erasable programmable read only memory, ठीक है ना, जिसमें से डेटा को मिटाया जा सके, मिटा सकने वाली मेमोरी है ये। और इसमें डेटा को मिटाते किससे हो आप लोग, यूवी रेज के थ्रू, ठीक है, यूवी रेज के थ्रू जो है ना इसमें से डेटा को मिटा सकते हो आप लोग, मतलब लिखा हुआ डेटा मिटा भी सकते हो, पर किसके के थ्रू, यूवी रेज के थ्रू। एक इसके अलावा इसमें मेमोरी होती है double EP ROM. Double EP ROM का मतलब होता है electrical erasable programmable read only memory. इसमें डेटा को इरेज करते हो किसके थ्रू, इसमें डेटा को इरेज किया जाता है लेजर लाइट के थ्रू, ठीक है ना, लेजर लाइट के थ्रू जो है ना डेटा को डिलीट किया जाता है इसके अंदर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not an operating system, ठीक है ना, इनमें से बताइएगा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। Which of the following is not an operating system, operating system इनमें से कौन सा नहीं है, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। विंडोज विस्टा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये एक आपका जो है ना वो आया था ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है ना। ये एक तो आपका कैसा होता है, ये तो होता है आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम में से आता है आपका, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ये कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये एक आपकी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में से आता है, ठीक है ना, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आता है ये, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का सही आंसर यही है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ये।
और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो है ही है ये, इसके अलावा ये बात आती है कि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसको लॉन्च किया गया था 1988 में इनिशियली, उसके बाद 1989 के अंदर इसको एप्पल कंपनी ने अपनाया और उसके बाद में नवंबर 1990 के अंदर जो है ना वो पब्लिकली लॉन्च हो गया था ये, ठीक है ना। ऑफिस के लिए तो ऑफिस ऑफिस के लिए यूज हुआ था 1988 में, एप्पल कंपनी ने इसको इस साल में और सबके लिए आ गया था ये 1990 के अंदर, ठीक है। इसको स्टार्टिंग में लॉन्च किया गया था ऑफिस सुइट के नाम से, ऑफिस सुइट, इसका मतलब होता है group of application software, group of application software, एक नहीं इसमें कई सारे एप्लीकेशन थे आपके, ठीक है ना। जैसे कि एक इसके अंदर Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel, Microsoft Access और माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, इनको आप ऑफिस सुइट के नाम से जानते हो, ठीक है ना। ये सारे सॉफ्टवेयर एक ही साथ के थे आपके। गुड इवनिंग बेटा सभी को। अगला क्वेश्चन आपका क्या रहेगा, how many GB is equal to one TB. एक आ, मतलब टीबी में कितने जीबी हो सकते हैं आपके, ये बताइए आप लोग। सर एमएस वर्ड में मैक्रोज क्या होता है? बार बार रिपीट होने वाले टैग्स को मैक्रोज में डाला जाता है डियर, ठीक है ना। जो रिपीटिटिव होते हैं ना उनको आप मैक्रोज में डालते हो। कराऊंगा macros, MS Word, PowerPoint, Excel के तो क्वेश्चन करवाए थे एक दिन शायद मैंने, वर्ड पावर पॉइंट के क्वेश्चन भी करवाऊंगा, टेंशन ना लो। How many GB is equal to one TB, तो I think ये बहुत इजी होगा ना आपके लिए, और मैंने आपको ये कई बार सीक्वेंस बताई होगी अपनी कल परसों की क्लास में। इसका सही आंसर 1024 रहेगा आपका, ठीक है ना। इस जीबी को आप लोग ना बिलियन बाइट भी कहा करते हैं, याद रखना, ठीक है ना, बिलियन बाइट भी कहा करते हैं। और ये टीबी ट्रिलियन बाइट होता है आपका। तो 1024 अगर गीगा बाइट लेता हूं मैं तो इसका बन जाएगा एक टीबी बन जाएगा, टेराबाइट बन जाएगा आपका, ठीक है। तो बहुत ईजी है ये आपका। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन की the full form of PDF. बहुत ही इजी सवाल है, जल्दी से बताओ आप। सर इसमें सिंपल क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते?
बेटा देखो एक बात ध्यान रखना हमेशा, ठीक है, क्वेश्चन सिंपल वो होगा अगर तुम्हें जो आता होगा तो तुम्हारे लिए बहुत सिंपल, अगर नहीं आता होगा तो वही तुम्हारे लिए पहाड़ है। तो कोई ये कहता है ना पेपर इजी था, पेपर मॉडरेट था, पेपर हाई लेवल था, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है बात, ये बात याद रखना, ठीक है ना। पेपर में वैसे क्वेश्चन एज ए टीचर मेरी तरफ से मैं बात करूं तो पेपर होगा मॉडरेट लेवल का, ना ही तो बहुत हल्का ना ही बहुत भारी, मॉडरेट, हल्का टू हल्का टू मॉडरेट रहेगा, मतलब लो टू हाई लेवल, हाई भी नहीं मॉडरेट लेवल का रहेगा आपका, ठीक है ना। लेकिन ये बात पर्सन टू पर्सन की तैयारी पे डिपेंड करता है। अब कोई पर्सन है ऐसा है, अब मान लो मेरे आगे कोई क्वेश्चन पेपर रखा हुआ है, computer का रखा हुआ है, मैं बहुत दिनों से computer पढ़ रहा हूँ, तो मैं तो यही कहूँगा पेपर तो कुछ था ही नहीं, बहुत ईजी पेपर आया था। एक बच्चा है मान लो कि पेपर computer वो पढ़ ही नहीं रहा है, उसने क्वेश्चन वो कभी नहीं पढ़े, वो कहेगा पेपर बहुत मुश्किल आया था, बहुत ही हाई लेवल के क्वेश्चन आए थे। तो ये तो पर्सन टू पर्सन की तैयारी पे डिपेंड करता है, आपका लेवल क्या है तैयारी का, ठीक है। मेरी तरफ से देखो यही बातें रहती है। तो इसका सही आंसर क्या है आपका, पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या रहेगा, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है इसका सही आंसर, ध्यान रखना। फाइल नहीं है, किसी ने अगर फाइल कहा है तो सरासर गलत है। अब देखो यही क्वेश्चन है जो आपकी गलत कर देगा बातें। अब इसमें दोनों ही ऑप्शन है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फाइल भी ऑप्शन है और पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट भी ऑप्शन है। अब बहुत सारे बच्चे होते हैं, 90%, मोर देन 90% बच्चे ना इस पे आंसर करके आते हैं, क्योंकि पीडीएफ फाइल हमेशा पढ़ते हैं, कहते हैं पीडीएफ फाइल है, पीडीएफ फाइल है। पीडीएफ तो एक फॉर्मेट का नाम है, फाइल तो फाइल होएगी, फाइल का क्या है, ठीक है ना। वो तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है एक आपका, जिसको कहीं भी कभी भी कैसे भी यूज करो एक जैसा रहेगा, उसके अंदर लिखा हुआ कंटेंट चेंज नहीं होगा। That is PDF, portable document. Portable एक जगह से दूसरे जगह तक, दूसरे computer में, दूसरे प्लेटफॉर्म में ओपन किया जा सके। तो इसका सही आंसर ये है। बहुत कम बच्चे जो है ना इसको आंसर करते हैं, और ऑप्शन में ये होता है तो भाग के ही लगाते हैं। अब यही क्वेश्चन है, आप मॉडरेट कह दो, चाहे लो कह दो, हाई कह दो, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन कह दो, आपकी तैयारी पे डिपेंड है। विच कंपनी डेवलप्ड जावा, कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने जावा लैंग्वेज को बनाया था? मेरी अगर प्रीवियस क्लास कल वाली देखी थी तुमने, डेली शाम को 6 से 7 क्लास होती है, रोज लगाया करो, आपको बहुत ढंग से चीज़ें समझ में आएगी, आपका पेपर तक बहुत बढ़िया बेस बन जाएगा। और ना विश्वास हो तो एक बार मॉक टेस्ट लगा के देख लेना, पता लग जाएगा कि मॉक टेस्ट में हमारे मार्क्स बढ़ रहे हैं तो ही क्लास कंटिन्यू करना, वरना तो मत ही करना चाहिए। तो which company developed Java, Java को डेवलप किया था एक कंपनी ने, इस कंपनी का नाम है डियर आपका सन माइक्रो सिस्टम, ठीक है ना। सन माइक्रो सिस्टम कंपनी जो है ना, इस कंपनी ने डेवलप किया था किसको, जावा लैंग्वेज को। तो सही आंसर इसका सन रहेगा। कौन से साल में इनिशियली जावा आई थी? 1991 में, लेकिन उसका नाम उस टाइम पे जावा नहीं होता था, उस टाइम पे उसका नाम होता था ग्रीन टॉक हुआ करता था, ठीक है ना। बाद में इसका नाम बदल के ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कर दिया गया था, ठीक है ना। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज के नाम से भी इसको जानते हैं। कई बार पूछ लेते हैं कि जावा कैसी लैंग्वेज है, जावा एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। लेकिन उन्नीस में जो है ना इस लैंग्वेज का नाम बदल के किया गया था जावा, ठीक है। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही इसी क्लास में ही तुम्हें बताया था क्या कि फादर ऑफ जावा कौन है। अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है। फादर ऑफ जावा जो है ना डियर, उनका नाम है, आपको याद रखना है क्या, जेम्स गोसलिंग, ठीक है ना। इनका नाम पूरा लिख देता हूं मैं, ठीक है ना, जेम्स गोसलिंग, ठीक है, जेम्स गोसलिंग, ये फादर ऑफ जावा है, आप कनाडा के रहने वाले एक पर्सन थे, कैनेडियन पर्सन, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन हमारा। अच्छा, इसमें एक ना एक माइक्रोसॉफ्ट कंपनी भी है, इस माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की थोड़ी सी बात बताता हूँ। ये जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है ना आपकी माइक्रोसॉफ्ट, ये कंपनी आपकी एक आईटी कंपनी है, पहले तो यही पता होना चाहिए, that is the information technology company, first thing. Second thing ये याद रखना है आप लोगों को क्या कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी कौन से साल की है, 1975 में ये कंपनी आई है। कोई तुमसे पूछे इस कंपनी के फाउंडर कौन है, ठीक है ना, इस कंपनी के फाउंडर, तो इस कंपनी के फाउंडर का नाम तो है डियर पॉल एलन, ठीक है ना, पॉल एलन, पॉल एलन जो है ना इसके कंपनी के फाउंडर है। कोई तुमसे पूछे इस कंपनी के को फाउंडर जो है ना वो कौन है, तो इस कंपनी के को फाउंडर जो है ना उनका नाम है डियर बिल गेट्स, ठीक है ना, बिल गेट्स जो है ना इस कंपनी के को फाउंडर है। अगर मैं कहूं इस कंपनी के सीईओ कौन है, ठीक है ना, सीईओ, तो इस कंपनी के सीईओ है सत्या नडेला, ठीक है ना, सत्या नडेला, ठीक है ना। ये भारतीय मूल के हैं, 1969 में इनका भारत के हैदराबाद में ही जन्म हुआ था, जो आज करंट में तेलंगाना का कैपिटल है, ठीक है ना, तेलंगाना, तेलंगाना नया ही बना हुआ स्टेट है एक, 2 जून को बना था, ठीक है ना, 2 जून 2014 को बना था श्री कृष्णा समिति के आधार पे, नया ही बना। तेलंगाना के सीएम का नाम के चंद्रशेखर राव है, राज्यपाल का नाम तमिलिसाई सौंदरराजन है। एक व्यक्ति और भी है भारत के आपके आ, मतलब, और वो बड़ी कंपनी में है, एक गूगल कंपनी तुमने सुनी होगी, गूगल, और गूगल के सीईओ भी अगर आपसे पूछूं मैं तो भारत के ही पढ़ोगे आप लोग, सुंदर पिचाई, ठीक है ना, and he is from Tamil Nadu. Google की मदर कंपनी का नाम है अल्फाबेट इंक, इसके सीईओ भी पूछ ले तो भी यही है, सुंदर पिचाई ही है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट का हेडक्वार्टर कहां पे है? वो है रेडमंड में, आर I D Redmond में। रेडमंड कहां पे पड़ता है? वॉशिंगटन डीसी के अंदर पड़ता है, ठीक है ना, Washington DC USA, United State of America capital के अंदर है, ठीक है। तो ये बातें तुम्हें पता होनी चाहिए, काम की बातें हैं सारी। नहीं पता थी तो स्क्रीनशॉट रख लेना, और पता थी तो वेल एंड गुड है, बहुत ही बढ़िया बात है, ठीक है।
चलिए सर आगे बढ़ते हैं। वीडियो को एक बार लाइक कर देना, अगर आपने लाइक नहीं किया तो बहुत गड़बड़ है। लाइक मतलब यूं समझो गुरु दक्षिणा होती है, क्लास में आए हो तो गुरु दक्षिणा देना पड़ता है, पैसा तो आपसे नहीं लिया जा रहा है इस क्लास का, तो आप लाइक करके दक्षिणा देके जाया करो। फ्री में किसी से चीज़ लेने का कोई मतलब भी नहीं है वैसे भी। The command that merge the content of one file to another, एक ऐसी कमांड का नाम बताओ जो एक फाइल को दूसरी फाइल में मर्ज कर रहे हैं, ठीक है ना। एक फाइल को दूसरी फाइल को आपस में अगर आप मर्ज करना चाहते हो तो उसके लिए आप लोग कौन सी कमांड का यूज करोगे? एक से ज़्यादा फाइलों को आपस में आप मर्ज करते हो तो उसके लिए आप कौन सी कमांड यूज करोगे? अपेंड कमांड यूज करते हो, याद रखना, ठीक है ना। अपेंड कमांड होती है, याद करने वाला क्वेश्चन है। अपेंड कमांड का काम होता है एक फाइल को दूसरी फाइल में मर्ज कर देना। जैसे मैं आपको बताऊं एग्जांपल से, मैंने एक लिस्ट ले ली है, ठीक है ना, लिस्ट ली है। इस लिस्ट में मैंने एग्जांपल से लिखा है, ठीक है ना, दस लिखा है मैंने, लिस्ट का नाम एक्स दे दिया, चलो ठीक है ना, दस लिखा, बीस लिखा, तीस लिखा, ठीक है ना, ये लिख दिया। फिर मैंने कहा append, A double P E N D append, ठीक है ना, और अपेंड मैंने कहा अपेंड एक्स में करना है क्या, चालीस ऐड करना है मुझे, ठीक है ना, ये ठीक है। तो अब आगे मेरा जो लिस्ट जो भी होगी ना एक्स, इसका रिजल्ट क्या होगा, इसका रिजल्ट ये होगा दस कॉमा बीस कॉमा तीस कॉमा चालीस, ठीक है ना, दैट इज अपेंड. तो अपेंड का काम होता है जोड़ना बेसिकली, ठीक है ना, एक्सेल में भी यूज होता है और कहीं पे भी यूज कर सकते हो। और इसका उल्टा हो सकता है फिर रिमूव, ठीक है ना। अभी मान लो आपको इसमें से कुछ हटाना होता, मान लो तीस हटाना ही होता है इसको, तो इस अपेंड की जगह आप लोग क्या लगाते, फिर आप लोग लगाते रिमूव, ठीक है ना। देखो रिमूव तो सबको पता है, तो पेपर में रिमूव देता ही नहीं है, वो जानबूझ के अपेंड देता है। अपेंड का मतलब क्या होता है, अपेंड का मतलब जोड़ना होता है, तो वो जानबूझ के यही कमांड देगा जिससे आपको उलझा उलझाया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका blanks tells the computer's memory, arithmetic logic unit and input and output device how to respond a program's instructions. Computer के अंदर ये कौन बताता है कि इनपुट, आउटपुट, मेमोरी, स्टोरेज, ये सारे के सारे कब काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, कैसे काम कर रहे हैं, वो सब चीजें कौन बताएगा, इंस्ट्रक्शन वगैरह सब काम कौन बताएगा, ठीक है ना। अभी तक एग्जाम नोटिफाइड तो है नहीं, अभी मेरे ख्याल से फॉर्म भरने की लास्ट डेट भी अभी गई है ना, थोड़े दिन पहले, दिसंबर पच्चीस छब्बीस दिसंबर को शायद। कंट्रोल यूनिट इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल, ठीक है ना। कंट्रोल यूनिट, कंट्रोल यूनिट इसका बिल्कुल ठीक आंसर है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। अच्छा कंट्रोल यूनिट क्या है, देखो आप एक बात याद रखो, कंट्रोल यूनिट का काम ये होता है कि जो टाइमिंग सिग्नल को जनरेट करे, ठीक है ना, टाइमिंग सिग्नल को जनरेट करे, उसके लिए आपका होता है क्या, कंट्रोल यूनिट होता है, ये याद रखिएगा। टाइमिंग सिग्नल के लिए आपका क्या होता है, आ, यही होता है कंट्रोल यूनिट। जैसे फॉर एग्जांपल कि कब आपके जो है ना वो इनपुट डिवाइस ने काम करना है, कब आपके आउटपुट ने काम करना है, कब आपके जो है ना स्टोरेज ने काम करना है, कितना काम करना है, किस तरीके से जो है ना मेमोरी अलॉट होएगी, वो सब काम कंट्रोल यूनिट का ही है आपका, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाइपरटेक्स्ट वाज इन्वेंटेड। हाइपरटेक्स्ट जो है ना वो किसने इन्वेंट किया है, ये बताइएगा। हाइपरटेक्स्ट को जो है ना वो किसने इन्वेंट किया है, हाइपरटेक्स्ट को किसने इन्वेंट किया है बताइए। बिल्कुल मोर देन एनफ है डियर। हाँ, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, आप टेस्ट SuperCoaching पे जाके एक बार सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। Hypertext was invented by, hypertext जो है ना वो इन्वेंट किया गया किसके द्वारा? शाबाश, इसका सही आंसर टेड नेल्सन है, ठीक है ना। हाइपरटेक्स्ट इन्वेंट किया गया टेड नेल्सन के द्वारा। अच्छा, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज किसने बनाई, ठीक है ना। अगर मैं पूरा ही नाम कहूँ एच टी एम एल, ठीक है ना, ये किसने बनाई, अगर ये पूछूं आप लोगों से मैं, एच टी एम एल का आविष्कार जो है ना ये किसने किया है? तो एच टी एम एल का मतलब आपका है क्या, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो ये लैंग्वेज जो है ना वो 1991, हालांकि इसका नाइनटीन नाइनटी, उन्नीस सौ नब्बे से स्टार्ट हो गया था प्रोसीजर तो, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है ना ये प्रॉपर आपकी लैंग्वेज काम की थी और उनका नाम था आपका टिम बर्नर्स-ली, ठीक है ना, टिम बर्नर्स-ली, जिन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू का भी आविष्कार किया है, ठीक है ना, जिन्होंने डब्ल्यू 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 का भी आविष्कार किया है, ठीक है। How many K B is equal to one G B? लो भाई, बहुत ईजी सवाल है, देखते हैं कौन इसका सही जवाब देता है। छोटा सा न्यूमेरिकल समझिएगा computer की मेमोरी का कि एक आपका जो है ना कितने केबी होते हैं एक जीबी के अंदर।
हम्म, किसी ने ए ऑप्शन दिया है, पर ध्यान से देखो, इक्वल टू के बी, एक हजार चौबीस अगर मैं के बी लेता हूं तो मेरे पास बनेगा एक एम बी बनेगा, ठीक है। एक हजार चौबीस अगर मैं एम बी लूंगा तो मेरे पास बनेगा एक जीबी बनेगा, ऐसे कुछ होगा, आया ना, ऐसा कुछ होगा ना आपका, ठीक है ना। एक हज़ार चौबीस के बी का एक एम बी बनेगा, एक हज़ार चौबीस एम बी का क्या बनेगा, एक जीबी बनेगा। तो ये कितनी बार यूज हुआ है आपका, <clears throat> ये दो बार यूज हुआ आपका, हुआ ना दो बार यूज आपका, ठीक है ना। तो आपको बस यही आंसर कर देना है सिंपली 1024 इंटू 1024, कोई मल्टीप्लाई नहीं करना, कोई सॉल्यूशन नहीं देना, सिंपल इतना ही करना है। अगर मैं मान लो आपसे ये कह देता कि how many KB is equal to one TB, तो इसका आंसर क्या होता बता दोगे? तब इसका आंसर क्या होगा? शाबाश, ठीक है ना, तीन बार यूज हो गया अब, ठीक है ना, बहुत ही सिंपल है। अब, अब तीन बार यूज हो गया समझ लीजिएगा, ठीक है। अब आपका <clears throat> 1024 एक बार और ऐड हो गया, एक हज़ार चौबीस जीबी का क्या बन गया आपका, एक टीबी बन गया। एक हज़ार चौबीस जीबी का क्या बन गया आपका, एक टीबी बन गया, ठीक है। तो <clears throat> सिंपल है। नेक्स्ट है which of the following is equivalent to one kilobyte. एक किलोबाइट किसके बराबर होता है? One of the easiest question है, सिंपल है आपका, क्या होगा कि 1024 बाइट के इक्वल होगा, ठीक है ना, 1024 बाइट के इक्वल ही होगा आपका। ये दो तीन बार आगे पूरी सीरीज में फिर एक बार रिवाइज करवाता हूँ, <clears throat> बार बार पूछी जा रही है। एक बिट है सबसे छोटा बेटा, ठीक है ना, एक बिट के बाद में आती है चार बिट, चार बिट का मतलब होता है आपका क्या, एक निबल होता है, स्पीडली देखिएगा इसको, ठीक है ना। और अगर आठ बिट एक साथ मिल जाते हैं तो क्या बताया था आपको मैंने, एक बाइट बताया था मैंने आपको, ठीक है। और अगर सोलह बिट बताया है तो इसका मतलब क्या होगा आपका, एक वर्ड होगा आपका, ठीक है ना, एक वर्ड होगा। अगर एक हज़ार चौबीस बाइट आपका है तो इसका क्या बनेगा बताओ, एक किलोबाइट बनेगा। एक हज़ार चौबीस किलोबाइट का क्या बनेगा, एक एमबी बनेगा, मेगाबाइट बनेगा। एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट को आप लोग कहते हो, कई जगह मिलियन बाइट भी कहते हो, याद रखना, ठीक है ना। एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट का क्या बनेगा, एक जीबी। अभी बताया था जीबी को आप लोग कई कई जगह पे जो है ना क्या कहते हो, बिलियन बाइट भी कहा करते हो। एक हज़ार चौबीस बिलियन बाइट का, सॉरी गीगाबाइट का क्या बनेगा आपका, एक टीबी बनेगा, टेराबाइट बनेगा। एक हज़ार चौबीस टेराबाइट का बनेगा एक पीबी, पेटाबाइट बनेगा। एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट का बनेगा क्या, एक ईबी, एक्साबाइट बनेगा। एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट का बनेगा एक आपका जेडबी, जीटाबाइट। एक हज़ार चौबीस जीटाबाइट का बनेगा क्या, एक आपका योटाबाइट। और एक हज़ार चौबीस योटाबाइट का बनेगा एक ब्रोंटाबाइट और 1024 ब्रोंटाबाइट का बनेगा आपका क्या, एक जियोपबाइट बनेगा, ठीक है। तो ये मैक्सिमम होती है, इस टाइप की कोई सीक्वेंस होती है आपकी। अगर आपने इसे याद कर रखी है तो वेल एंड गुड, नहीं याद कर रखी है तो अच्छे से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो है ना वो कौन सा रहेगा? A computer language that express the presentation of structured document such as CSS is called. Uh, basically ना ये बहुत ही बढ़िया सवाल है, कई सारे पेपरों में रिपीट किया गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है। एक computer की लैंग्वेज आपसे पूछी है, इन्होंने पूछा that express the presentation of structured document, जो स्ट्रक्चर्ड किए हुए डॉक्यूमेंट है उनको आप लोग जो ना सीएसएस में दिखाते हो, तो ये क्या होती है, कौन सी वो भाषा है बताइए आप लोग। किसी ने यहाँ पे स्टाइल शीट लैंग्वेज अगर दिया है आंसर या सीएसएस स्टाइल शीट आंसर दिया है, इसका सही आंसर है। सीएसएस यहाँ पे दिया है, इसका मतलब होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। जब भी कभी भी कोई भी आप लोगों को फाइल जो है ना वो दिखाई देती है, मान लेते हैं कोई भी आपका डॉक्यूमेंट आपको फ्रंट एंड वेबसाइट का दिखाई देता है। देखो वेबसाइट के दो एंड होते हैं, आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। एक वेबसाइट का एंड होता है, इसको आप लोग कहते हो क्या, फ्रंट एंड कहते हो, जो सामने आपको दिखाई देता है। एक एंड होता है बैक एंड। बैक एंड की यहाँ पे बात ही नहीं कर रहे आप, तो फ्रंट एंड की बात कर रहे हो। फ्रंट एंड में सीएसएस होता है आपका, सीएसएस होता है, एचटीएमएल होता है और जावा होता है, ठीक है ना। ये पार्ट होते हैं आपके फ्रंट फ्रंट एंड में। जो आपको पहले दिखाई दे स्टाइल लैंग, आपको बहुत सारे डिजाइन विजाइन दिखाई देते हैं, कोई नीचे से निकल के आ रहा है, कोई ऊपर से नीचे निकल के आइकन आ रहा है, बढ़िया से सुंदर से ग्राफिक्स आपको दिखाई दे रहे हैं। ये सब चीज़ें आपको जो दिखाई देती है ना, ये सब कुछ किस वजह से, कौन से पे रहती है आपकी, ये आपकी फ्रंट एंड पे रहती है। फ्रंट एंड में भी सी एस एस के द्वारा ही, यानी कि कैस्केड स्टाइल शीट के थ्रू ही जो है ना आप लोगों को ये चीज़ें दिखाई देती है या आ, की जा सकती है आपके प्रेजेंटेशन चीज़ों को। Which of the following is a free encyclopedia written collaboratively by the people who use it? जो लोग यूज करते हैं वो अपनी मर्जी से इसके ऊपर कोलैबोरेट कर करके लिखते रहते हैं, डिटेल देते रहते हैं सब चीज़ें, ठीक है। वो क्या है, गूगल है, विकीपीडिया है, एनसाइक्लोपीडिया है या आपका याहू है। होपफुली आप लोग बहुत आसानी से इसको जवाब कर दोगे, अच्छे से जानते होंगे बिल्कुल। Wikipedia is the right answer, ठीक है ना, विकीपीडिया। नेक्स्ट है a formal language use to express information और knowledge often for use in computer system design. एक ऐसी लैंग्वेज को नाम बत, नाम बताइएगा जो computer को चलाने के लिए फॉर्मल है। तो बहुत इजी है computer की ज़िंदगी में आ, मशीन लैंग्वेज ही सबसे इजी होगी, ठीक है ना, मॉडलिंग नहीं है, मशीन लैंग्वेज, ठीक है ना। computer को चलाने के लिए, ये बाय मिस्टेक लिखा हुआ है, computer को चलाने के लिए जो है ना मशीन ही चाहिए, एक फॉर्मल है, सबसे ईजी लैंग्वेज वही है मशीन, इसके अलावा तो और कोई लैंग्वेज है ही नहीं, ठीक है।
Blanks is a series of supercomputer designed and assembled by the Center for Development of Advanced Computing in Pune, India. ऐसी computer की सीरीज बताइएगा जो computer आसानी से उसको समझ पाता है, ठीक है ना। इकतीस का आंसर बताऊं, इकतीस का आंसर तो ये है, बता तो दिया था ना, style sheet language, fourth option है स्टाइल शीट लैंग्वेज। ये देखो बता तो दिया था स्टाइल शीट लैंग्वेज। नेक्स्ट क्या बता रहा था, हाँ, कौन सी सीरीज है सुपर computer की जो सी डेक ने बनाई है, मतलब भारत का पहला सुपर computer जो है ना कौन सा बना था, ये पूछा इन्होंने। बिल्कुल लाइक तो करो सेशन को भैया, सारे के सारे लाइक तुमने नहीं किया हुआ अभी तक। इसका सही आंसर परम है, सबने सही दिया है आंसर, ठीक है ना। देखो बात है 1991 की, अगर मैं कहता हूँ भारत में सुपर computer पहली बार कौन सी जनरेशन के अंदर आया था, तो फिफ्थ जनरेशन के अंदर आया था, पांचवी पीढ़ी के अंदर आया था, उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर आया था आपका, ठीक है ना। पहली बात। दूसरी बात यह है कि नाइनटीन नाइन्टी वन के अंदर पांचवीं जनरेशन के अंदर computer हमारा ये आया था। इसका नाम क्या था, इसका नाम होता था क्या, परम 8000। परम 8000 जो है ना ये भारत का पहला सुपर computer था, याद रखिएगा। इंडियाज फर्स्ट सुपर computer अगर आपसे पूछ लूँ तो कौन सा था, परम 8000 था, परम 8000 था। परम 8000 भारत का पहला सुपर computer था। अच्छा, इसके बाद में अगर मैं बात करूँ भारत में आज वर्तमान में सबसे तेज सुपर computer कौन सा है, फास्टेस्ट सुपर computer कौन सा है, फास्टेस्ट दुनिया में, भारत में तो परम सिद्धि एआई है, लेकिन दुनिया में है आपका फ्रंटियर, ठीक है ना, फ्रंटियर है, और ये यूएसए का बनाया हुआ है और ये एचपी कंपनी के द्वारा चलता है आपका, ठीक है। 1.1 एक्साफ्लॉप्स इसका स्पीड है, 1.1 exa F L O P S exaflop, 1.1 exaflop जो है ना इसका स्पीड है, याद रखिएगा। अच्छा, मैं अगर आपसे कहूँ कि फ्लॉप्स का फुल फॉर्म क्या है तो F L O A T I N G, floating point operation per second, floating point operation, ठीक है ना, floating point operation per second, ठीक है ना, ठीक है ना, floating point operation per second जो है ना ये इसका फुल फॉर्म है, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है।
याद रखिएगा। Floating point operation per second जो है ना ये इसका है फुल फॉर्म आपका, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, Unix operating system was developed in 1970। Unix operating system जो है ना वो 1970 के अंदर बना था, पर बनाया किसने था ये? यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया किसने था? सर फ्रंटियर इंडिया का सबसे तेज नहीं, फ्रंटियर इंडिया का नहीं है, वो दुनिया का सबसे तेज है, भारत का सबसे तेज है परम सिद्धि एआई। शाबाश, इसका सही आंसर आपका बेल लैब्स है, ठीक है ना, ये याद रखिएगा बेल लैब्स। अगर देखो मैं बात करूं 1971, ठीक है ना, 1971 जो है ना इसके अंदर आपका 70s लिखा है एक्चुअली, पर 1971 की बात की जाए तो इसके अंदर आपका एक आ, सबसे पहले आपका लॉन्च किया आया था ये, और ये यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम था, ठीक है ना, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम था, जिसको बनाया किसने था, जिसको बनाया था केन थॉम्सन ने, ठीक है ना, केन थॉम्सन के द्वारा जो है ना वो बनाया गया है। और इसको आप लोग ना मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से जानते हो, ठीक है ना, multi operating multi user operating system, मतलब कई सारे यूजर्स एक साथ में मल्टी यूज कर सकते हैं इसको, मल्टी यूजर। मल्टी यूजर में लाइनक्स भी आता है, ठीक है ना, लाइनक्स भी आता है, याद रखिएगा। लाइनक्स और यूनिक्स दोनों ही जो है, लाइनक्स और यूनिक्स जो है ना ये दोनों ही मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगला है कि who is known as father of computing. Computing के फादर कौन है, हमने कल भी पढ़ लिया है, चार्ल्स बेबेज जो है ना ये कंप्यूटिंग के फादर है। A grammar for annotating a document in a way that syntactically distinguishable from the text such as HTML, ठीक है ना, वो क्या है? देखो जाहिर सी बात है, अगर आपको computer के अंदर कुछ भी वेब पेज वगैरह बनाने हैं तो HTML यानी कि मार्कअप लैंग्वेज आपको आना चाहिए। वेब पेज किसको कहते हो आप लोग, ठीक है ना, वेब पेज का मतलब ही क्या होता है, वेब पेज का मतलब है जो पेज HTML में लिखा हुआ हो, ठीक है ना, जो पेज HTML में लिखा हो, ठीक है ना, जो पेज HTML में लिखा हुआ होता है ना उसको आप लोग वेब पेज के नाम से जाना करते हो। मैं आपको कोई वेब पेज का रूप दिखाता हूँ कि कैसा का होगा वेब पेज आपका, ठीक है ना। जैसे आपने गूगल खोला ये, ठीक है ना, और HTML के कोड दिखाता हूँ आपको मैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने गूगल ही सर्च कर लिया, गूगल वेबसाइट आ गई, ये मेन गूगल है, ठीक है ना।
इसका वेब पेज, ये एचटीएमएल के कोड है, ये ये गूगल सर्च लिखा हुआ है ना, ये एचटीएमएल में लिखा हुआ है। नहीं विश्वास होता तो मैं इसको चेंज करके दिखा सकता हूँ अभी के अभी आपको, ठीक है। जैसे मैं इसको चेंज करता हूँ, ये जो कोड लिखे हुए हैं दिख रहे हैं सारे के सारे आपके, ये सारे के सारे लिखे हुए हैं एचटीएमएल में। अभी मैं इस गूगल सर्च को ना सुनील सर्च करना चाहता हूँ, कर सकता हूँ क्या? कर सकता हूँ मैं। देखो मैं अभी करके दिखाता हूँ आपको, इसको सुनील सर्च करके दिखाता हूँ कि ये गूगल सर्च है और इसको मैंने सुनील सर्च कर देना है, ठीक है। लीजिएगा, सुनील सर्च हो गया। मैं इसका तो ना चेंज भी कर देना चाहता हूँ, स्टाइल भी चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है ना। मैं इसका बैकग्राउंड बदल देता हूँ, चलो लो इसका बैकग्राउंड ले लेता हूँ मैं, कैसा लूँ बताओ, ब्लैक, ब्लू, ब्राउन, ब्लू कर देते हैं, ठीक है ना। ब्लू में दिख नहीं रहा कुछ, ब्राउन कर देते हैं। लो ये एचटीएमएल के कोड है, ठीक है ना, इनको कोडिंग ही कहा करते हैं वो आप लोग, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैंने सुनील सर्च तो किया ही किया है, अपना बैक कलर भी चेंज कर दिया, ऐसे कुछ भी चेंज कर सकते हो आप लोग, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये ये सब चीज़ें क्या होती है, इनको आप लोग कहते हो क्या, आ, ये सब चीज़ें क्या है आपकी, ये एचटीएमएल के कोड्स हैं, ये एचटीएमएल के कोड है। आपको एक चीज़ और याद करवाता हूँ, मतलब आपको ना हमेशा याद रहेगी ये। आ, एक काम करते हैं, आपको ना एक वेब पेज ही बना के दिखाता हूँ ताकि आप ना वेब पेज कभी ना भूलो, एचटीएमएल कभी ना भूलो। एक पेपर में क्वेश्चन आया था एचटीएमएल के कोड लिखे कैसे जाते हैं, ये एंगुलर ब्रैकेट में होते हैं। अब दिखा देता हूँ आपको मैं, ठीक है ना, कैसे होते हैं। एक मैं सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेता हूँ, सबलाइन होता है क्या शायद, सबलाइम सॉरी, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे एक वेब पेज जो है ना वो कैसे लिखा जा सकता है। कोई भी वेब पेज जो है ना आपका लिखा जाए तो एचटीएमएल के अंदर लिखा जाएगा। एचटीएमएल के जो कोड है ना वो हमेशा एंगुलर ब्रैकेट में होते हैं, एक बात को याद कर लेना, ये पेपर में कई बार आया हुआ है आपका ये, ठीक है ना। पीडीएफ विद आंसर ही रहता है, कल पीडीएफ सेंड किया था विद आंसर ही तो सेंड किया था, उसमें आंसर थे तो सही, सारे क्वेश्चन के साथ आंसर थे सही, देखे हैं या यूं ही कह रहे हो? हुँ? कुछ है कि पीडीएफ जानबूझ के आंसर के साथ नहीं लगाता मैं, ताकि आप प्रैक्टिस कर पाओ ठीक ढंग से। अभी आपको हम दिखाते हैं, कोडिंग की दुनिया में लेके जाते हैं, ठीक है ना, थोड़ा थोड़ा, ताकि आप याद कर पाओ। एचटीएमएल दिख रहा है कहीं? ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना कि कीबोर्ड कहाँ है मेरा, चलो अब मेरे पास ना कीबोर्ड है ये, ठीक है ना। अब आपको मैंने एक वेब पेज दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना आप लोग, ठीक है ना। आपको दिख रहा है ना, विजिबल तो है ना आपको, ये दिख रहा है। अब आप ना एक देखना कि एक वेब पेज कैसे बनता है। मैं बिल्कुल फ्रेश वेब पे, वेब पेज बनाना सिखा रहा हूँ आपको कैसे बनता है, ठीक है ना। तो मैंने ना एक आ, कोड लिया है, ठीक है ना, एक कोड लिख रहा हूँ मैं, मेरे पास शॉर्टकट है थोड़ा एचटीएमएल लिख के फिर मैंने कोड तैयार कर दिया। मैं इस वेब पेज का टाइटल देना चाह रहा हूँ कुछ भी एक, ठीक है ना। और टाइटल मैंने इसका एग्जांपल से दे दिया। मेरी वेबसाइट का नाम होना चाहिए क्या, आ, सुनील बिश्नोई, आपके आगे लिखा जो लिखा है मैंने, ठीक है ना। अच्छा, सुनील बिश्नोई जो है ना मेरे वेबसाइट का नाम होना चाहिए, और इसके अंदर लिखा हुआ क्या होना चाहिए वेबसाइट के अंदर, hello everyone, everyone, hello everyone, ये इसके अंदर लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है ना। कैसे हो आप सब, ऐसा कुछ लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है ना। ये सब लाइन लिखी हुई होनी चाहिए इसके अंदर। इतना ही बता रहा हूँ, बहुत लंबा चौड़ा आपको नहीं लफड़े में डालना चाहता। ये मैंने कोड करके सेव कर दिया। इसको मैं सेव कर रहा हूँ, कहीं पे भी सेव कर रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैं डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ, इसका नाम रख देता हूँ मैं क्लास दिया, इसको सेव कर दिया। अब मैं इसको मिनिमाइज़ किया और अब आपको मैं खोल के दिखाना चाहता हूँ आपके आगे जो आपने एक वेबसाइट बनाई थी, वेबसाइट का कोड बनाया था, वो सेव देखो ये हुआ ना, क्लास के नाम से हुआ है ना। इसको मैंने डबल क्लिक किया, इसको मैं खोल रहा हूँ, मान लेते हैं गूगल क्रोम के अंदर खोल रहा हूँ, ओपन हुआ। आपको अगर गौर से कुछ जूम करके दिखाता हूँ, ऐसे तो दिखेगा नहीं आपको, ठीक है ना। वेबसाइट का टाइटल क्या डाला था बताओ सर ने, वेबसाइट का टाइटल क्या डाला था बताना सर ने। वेबसाइट का टाइटल डाला था ना, सुनील बिश्नोई होना चाहिए। आया कि नहीं आया बताओ, सुनील बिश्नोई आ गया। मैंने वेबसाइट में लिखा क्या था बताओ, मैंने वेबसाइट में लिखा था हेलो एवरीवन कैसे हो आप सब, लिखा था ये बात, ये भी आ गया। कोई भी वेबसाइट बनती है तो ऐसे ही बनती है। अब इसमें मैं इमेज भी डाल सकता हूँ, एक वेबसाइट से मैं लिंक भी कर सकता हूँ, इसमें बहुत सारे टेक्स्ट भी डाल सकता हूँ, बहुत सुंदर इसको कर सकते हैं। फिलहाल वो हमारा काम नहीं है कि मैं आपको अभी इमेज डालना सिखाऊं या वेबसाइट सिखाऊं, ठीक है ना, पर मैं वैसे आपको एक हिंट दे रहा था। हाँ, किया जा सकता है, बहुत ईजी किया जा सकता है। अगर आप मुझसे सीखे भी तो मैं हार्डली आप लोगों को यूँ समझिएगा तीन चार घंटे के अंदर एक प्रॉपर ढंग की वेबसाइट बनाना सिखा सकता हूँ, जो बहुत सुंदर सी वेबसाइट, बहुत प्रॉपर सी डेवलप कर सकते हो आप फ्रंट एंड और बैक एंड के साथ। और कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है ना, बस समझाना आना चाहिए या समझने की ललक होनी चाहिए, तो दोनों आप आसानी से सीख भी सकते हो, ठीक है ना। तो बहुत ही ईजी है आपका, ठीक है ना। It is a part of front end, बिल्कुल ये फ्रंट एंड का पार्ट था आपका, ठीक है ना। और जो ये काम हो रहा था ये बैक एंड में हो रहा था आपका, ठीक है ना। सब चीज़ें बैक एंड के अंदर हो ही जा रही थी आपकी ये, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती है। अभी फ़िलहाल आपका इन सब का लेना देना नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो आप मसलन छोड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो मेरे हिसाब से आप मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है वो समझ गए होंगे, ठीक है ना, कि ये मार्कअप लैंग्वेज क्या है आपका, ठीक है ना।
सर आप हरियाणा से हैं? हाँ मैं बिल्कुल हरियाणा से हूँ डियर, ठीक है ना, हरियाणा से ही क्लास लाइव ले रहा हूँ। मार्कअप लैंग्वेज क्या होते हैं समझ गए? हाँ, यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट थी, वो ये थी कि एचटीएमएल के जो कोड है ना वो कैसे लिखे जाते हैं आपके। एचटीएमएल के कोड हमेशा हमेशा एंगुलर ब्रैकेट में लिखे जाते हैं ऐसे, ठीक है ना। एचटीएमएल के कोड इन्हीं में कुछ भी लिखूंगा इसके अंदर ही लिखूंगा मैं। जैसे मुझे बोल्ड के लिए लिखना होता तो मैं बी लिखूंगा, कोई अक्सर मुझे बोल्ड करना होता है ना एचटीएमएल की वेबसाइट में तो मैं बी लिख दूंगा, तो वो ऐसे ही लिखा जाएगा आपका। हेडिंग डालनी होती है, हेडिंग का कोड होता है एच, ठीक है ना, या पहली हेडिंग है तो एच वन, इसका कोड ऐसे हो गया आपका, ठीक है ना। कोई इमेज डालनी है, ठीक है ना, तो इमेज का कोड होता है I am जी, उसको ऐसे डालेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि इस तरीके से ये कोड होते हैं, पर आपका पेपर में ये कोड याद करने का नीड नहीं है आपको कि किसका कोड क्या होता है। ऐसे बहुत कोड है सारे, तो मुझे भी याद नहीं होंगे सारे, ठीक है ना, मतलब काम काम के सारे कोड यूज़ किए हुए हैं, बाकी तो सारे क्या होते हैं कि मतलब लिख रखे हैं या किस तरीके से आप गूगल करके भी निकाल सकते हो कोड्स को, ठीक है ना। मतलब ज़्यादा तो नहीं, पर मेरे को सौ डेढ़ सौ के तो ठीक है चलो याद हो ही जाएंगे या निकल ही जाएंगे आगे, क्योंकि बहुत सारी वेबसाइट बनाता रहता हूँ, काम करता रहता हूँ उन पर। लेकिन तुम्हें याद करने का जरूरत नहीं है, पेपर नहीं पूछता तुमसे। तुम्हारा पेपर क्या पूछेगा, पेपर पूछेगा कोड लिखे किस में जाते हैं। ये क्वेश्चन पेपर में बहुत बार आया हुआ है, ये एंगुलर ब्रैकेट में लिखे जाते हैं, याद रखिएगा, ये एंगुलर ब्रैकेट्स होती है आपकी, ठीक है ना, इनको एंगुलर ब्रैकेट बोलते हैं। ASP in computer science, ASP का फुल फॉर्म पूछा है, बता दो। भोपाल में बहुत ठंड है सर, हरियाणा में भी कौन सी ठंड कम है यार, गजब की ठंड पड़ रही है। मैं कह रहा हूँ भगवान ने मस्त वाला सोलह पे एसी, सोलह पे तो नहीं, भगवान ने तो लग रहा है पाँच छः पे एसी कर रखा है फिलहाल तो। रेखा शर्मा क्या कह रहे हैं सर, या बाई बो सर बोले हैं बाई प्रोग्रामिंग आई क्या है, पूरी बात तो लिखो डियर, आधी अधूरी बात लिखी है सर। जबलपुर में भी बहुत ठंड है, अरे भाई इंदौर का भी ऐसी चालू है। चलिए, इंदौर साफ है कि नहीं है, कितना का साफ है इंदौर? हम्म हमने सुना है इंदौर लगभग छः बार सबसे साफ शहर आया है। जल्दी अपडेट होगा डियर, ठीक है ना। हम्म, चलो इसका सही आंसर आपने दिया है, एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर होता है। देखो क्या होता है कि मान लेता हूं कि मैं यहाँ पे बैठा हूं, मुझे एप्लीकेशन सर्विस दे रहा है। मैं आपको इसका भी एक एग्जांपल बताता हूँ कैसे होता है। आपने इसका शायद यूज़ किया भी होगा एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर का। जैसे मैं अभी गूगल पे गया और मुझे ना क्या करना है, मुझे ना एक कोई पीडीएफ फाइल है, पीडीएफ को जो है ना वो पीपीटी में बदलना है। मेरे computer में कोई भी जो है ना वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं है, लेकिन मैं ना ऑनलाइन ही ये काम करना चाह रहा हूँ, पीडीएफ को पीपीटी में बदलना चाह रहा हूँ। बहुत सारी वेबसाइट खुल के आगे देखो, I love P D F dot com आ गई, small P D F dot com आ गई, ठीक है ना, P D F to G O dot com आ गई, अडोब डॉट कॉम आ गई, ऐसे बहुत सारी आ गई। मैंने इस पर ओपन कर दिया, कोई ये वेबसाइट खुल के आ गई, ये एक I love P D F करके कोई वेबसाइट खुल के आ गई। ये एप्लीकेशन सर्विस मिल रही है मुझे, ठीक है ना, जो आपके क्वेश्चन में इन्होंने दिया ना एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर, ये एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइड हो रही है मुझे यहाँ पे। ये ऑनलाइन ही है, ऑनलाइन ही क्या करेगा, यहाँ से उठाएगा कोई पीडीएफ। ये मुझसे पूछ रहा है कौन सी पीडीएफ है, मैं कोई भी पीडीएफ उठा लेता हूँ रैंडमली आपको दिखाने के लिए। फॉर एग्जांपल मैंने एक अक्टूबर उठा लिया ये, ठीक है ना, या इनमें से कोई काम की चीज़ों को गड़बड़ ना कर दूँ मैं कहीं, ठीक है ना, कुछ भी उठा लेता हूँ तो टेढ़ा मेढ़ा उठाता हूँ ये, ठीक है ना। ये उठाई, इसको ओपन किया और इसने क्या किया है, इसने कहा कि इसको कन्वर्ट करो। ये देखो ऑनलाइन सब कुछ कन्वर्ट करके दिखा रहा है मुझे। ये क्या है, ये एएसपी है, एप्लीकेशन है ये, लेकिन सर्विस प्रोवाइड कर रहा है मेरे को, ऑनलाइन ही कर रहा है, ठीक है ना, ऑनलाइन ही ये कन्वर्ट कर रहा है, ये कन्वर्ट कर रहा है और अभी कन्वर्ट करके दे दी। कहते हैं ये पावर पॉइंट की पीपीटी डाउनलोड हो चुकी है, इसको आप डाउनलोड कर लो और चला लो। ये बन गई पीपीटी मेरी, ये पावर पॉइंट में खुलेगा, लो पावर पॉइंट खुल गया ये सीधा सीधा। समझ गए आप मेरी बात को? शायद आप बहुत ढंग से समझ गए होंगे। तो एप्लीकेशन इस तरीके से ही काम करती है, एएसपीसी को ही बोलते हो। एटीएम क्या होता है सबको पता होगा, बताओ। एसबीआई मेंस में आता है डियर, मैं करता हूँ सर इसको। हाँ बहुत लोग करते हैं, ठीक है ना, आप भी करते हैं, मैं भी करता हूँ, हर कोई करता ही है, खैर ऐसी बात नहीं, यूज़ तो इनको तो, पर मैं वैसे बता रहा हूँ आपको एग्जाम्पल देके, ये कुछ चीज़ों के एग्जाम्पल देके मैं जानबूझ के समझा रहा हूँ ताकि आपको लंबे टाइम तक याद रहे, रट्टा ना लगाओ आप लोग, ठीक है ना। देखो पढ़ाने के दो तीन तरीके हो सकते हैं, एक तो आपको पढ़ा दिया और आप रट्टा लगा लो, तो हो सकता है मैं एक घंटे में आपको सौ क्वेश्चन करवा के चला जाऊं, पर उन सौ का कोई मतलब नहीं होगा, सौ में से पांच भी याद नहीं रहेंगे। एक वो तरीका जो आपके दिमाग में छप जाए, पेपर में आए तो तुरंत आप लोग ठीक कर पाओ। कंसेप्ट क्लियर बहुत होने जरूरी है, जरूरी है याद होना, कंसेप्ट समझ में आ जाए ना वो जरूरी है। ऑटोमेटेड टेलर मशीन है, कोई ऑटोमेटिक मत बोल देना डियर, ठीक है ना, ऑटोमेटिक नहीं होता है। ऑटोमेटिक अगर कोई बोल रहा है तो बहुत गड़बड़ कर रहा है वो, क्योंकि एटीएम ऐसा नहीं होता है कि आपको मुंह देखते ही पैसा बांटने लग जाए, ऑटोमेटेड होता है, याद रखिएगा। और एटीएम मशीन के अंदर आपको दो चीज़ें याद जरूर रखनी है कि इसके अंदर प्रिंटर कौन सा यूज होता है। मैं अगर आपसे पूछ लूँ एटीएम का, तो प्रिंटर एटीएम का होता है थर्मल प्रिंटर होता है आपका। कौन सा प्रिंटर होता है? थर्मल प्रिंटर होता है, ठीक है ना। और एटीएम जो होता है ना थर्मल प्रिंटर होता है आपका।
और इसके अंदर हाइब्रिड computer यूज होता है आपका, ठीक है ना। हाइब्रिड computer जो है ना वो यूज होता है आपका। हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब क्या है, एनालॉग प्लस डिजिटल। और इसके अंदर वैक्स कोटेड पेपर यूज होता है, वैक्स कोटेड पेपर, ठीक है ना, वैक्स कोटेड पेपर जो है ना इसके अंदर आमतौर पे यूज होता है आपका, that is automatic teller machine. Okay, सही बोले। नेक्स्ट है कि two versions of the internet protocol IP, IP के दो वर्जन सबको अच्छे से पता होगा, कई बार आपको पढ़ा दिया है तो आप तुरंत आंसर करोगे इसका, जल्दी से आंसर करोगे, कोई गड़बड़ नहीं होगी आपके आंसर में इसका। एक इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन नंबर फोर होता है, एक होता है I P V four होता है आपका, और एक इसी का भाई होता है जिसको आप कहते हो इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन नंबर सिक्स होता है। इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन नंबर फोर जो है ना my dear, इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है कि ये होता है थर्टी टू बिट का एड्रेस होता है आपका। इसके लिखने का तरीका डॉट्स में होता है हमेशा, ये हमेशा लिखा जाता है डॉट्स में ही लिखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे one six two point one six point one point one इस तरीके से लिखा जाएगा आपका हमेशा। ये जो रहता है ये रहता है वन ट्वेंटी एट बिट्स का रहता है आपका। इसको लिखने का तरीका हमेशा रहता है कॉलन के अंदर रहता है, याद रखना। और इसमें तो नंबर नंबर रहते हैं, इसमें तो हमेशा हमेशा नंबर ही आएंगे आपके, लेकिन इसमें तो अल्फाबेट भी आ जाएंगे, याद रखना आप लोग। जैसे for example four D colon six A colon one six colon six D, ऐसे कुछ भी आपके नंबर है ना कॉलन में ही रिप्रेजेंट होंगे। तो आपको हो सकता है पेपर में चार ऑप्शन देके ये पूछ ले कि बताओ इनमें से I P V six address कौन सा है, या इनमें से I P V four address कौन सा है, या आपसे पूछ ले I P V six का डेटा बिट कितना होता है, I P V four का डेटा बिट कितना होता है। तो दोनों ही आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। आ, सर आज दोनों वर्जन्स का मिक्स होकर I P address. हम्म, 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 हम्म। बैंक में कौन से प्रिंटर यूज होते हैं सर? बैंक में तो प्रिंटर बेटा लेजर प्रिंटर पड़े होते हैं, छोटे छोटे प्रिंटर होते हैं, लेजर प्रिंटर होते हैं आपके, ठीक है ना। बाकी आप अपनी एप्लीकेशन पे डिपेंड करते हो, जैसे आप मुझसे पूछो सर मैगजीन है या न्यूज़पेपर कहाँ प्रिंट प्रिंट होते हैं, वो प्रिंटर कौन से होंगे, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंटर होंगे। आप फोटोकॉपी वाली दुकान पे देखते हो या कोई बैंक में प्रिंटर पड़ा है छोटा सा कहीं पे, वो आपके लेजर प्रिंटर होते हैं। कहीं आप जो पासपोर्ट साइज प्रिंट करवा के लाते हैं ना फोटो, वो इंकजेट प्रिंटर होते हैं आपके, ठीक है। H T M L in computer, H T M L तो अभी सर ने दिखाई दी तुम्हें, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होती है, ठीक है। Blanks is an object model language, object model language इनमें से कौन सी होती है? तो ऑब्जेक्ट मॉडल लैंग्वेज होती है O Q L. Object query language जो होती है ना, इसको ऑब्जेक्ट मॉडल लैंग्वेज कहते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडलिंग जो है ना एस क्यू एल के बाद की ये बहुत ही फेमस लैंग्वेज है, जो जनरली आप लोगों को डेटाबेस मैनेजमेंट के अंदर जो है ना यूज करती दिखाई देती है।
Which of the following is also known as the brain of computer? Computer का दिमाग किसे कहते हो? computer का दिमाग आप सीपीयू को कहा करते हो, याद रखना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। मदरबोर्ड में सीपीयू लगा होता है आपका, ठीक है ना। मदरबोर्ड मेमोरी किसे कहते हो आप? ठीक, आपके लिए क्वेश्चन ये भी है कि मदरबोर्ड मेमोरी किसे कहते हो? तो मदरबोर्ड मेमोरी जो है ना आप लोग मेन मेमोरी को ही कहते हो, या कई बार रैम रोम को भी कह सकते हो आप लोग, ठीक है ना, या मेन मेमोरी भी कह सकते हो आप, ठीक है ना। रैम रोम दोनों ही जो है ना वो मदरबोर्ड मेमोरी कहलाते हैं। मदरबोर्ड के अंदर ही तो रहती है और कहाँ रहती है आपकी, ठीक है ना। Main memory, primary memory, internal memory, semiconductor memory, system memory, internal memory, ये सारे नाम किसके हैं? ये सारे नाम इसी के ही हैं आपके। <clears throat> टीसीपी का फुल फॉर्म और ये कौन से ईयर में आया, जो दोनों बात बताओ, और लेके कौन आया, तीन बात बताओ। टीसीपी का फुल फॉर्म, टीसीपी कौन से साल में आया, कौन लेके आया, बताइए। टीसीपी का फुल फॉर्म, लेके कौन आया, कौन से साल में आया। उन्नीस सौ इक्यानवे तो गलत है। इनपुट का क्रम क्या होता है सर मदरबोर्ड में? इनपुट का क्रम मतलब इनपुट का काम क्या होता है, ये पूछा आपने मुझसे। मदरबोर्ड में इनपुट का काम क्या होता है ये पूछ रहे हो? क्रम का मतलब तो काम हो गया, या सीरीज वाला क्रम पूछ रहे हो कि किस किस सीरीज में होता है, क्या होता है। तो इनपुट के तो स्लॉट्स लगे होते हैं अगर सीरीज पूछ रहे हो तो आप लोग। तो मदरबोर्ड में तो इनपुट स्लॉट्स होते हैं, जैसे माउस के लिए एक पोर्ट हो गया, कीबोर्ड के लिए एक पोर्ट होता है आपका, ठीक है। तो ये इनपुट स्लॉट्स रहते हैं आपके उसके अंदर। तो हाँ, सीरीज वाला क्रम पूछ रहे हो ना आप, तो इसका मतलब तो ये होता है कि आप स्लॉट्स होते हैं, इसका कोई ऐसा सीरीज नहीं है कि उसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आ, एक स्लॉट्स रहते हैं आपके, जैसे कीबोर्ड स्लॉट्स है, माउस स्लॉट है। आजकल तो ना एक ही चीज़ आती है जिसको बोलते हैं यूएसबी, यूनिवर्सल सीरियल बस के नाम से जानते हैं। एक यूनिवर्सल पोर्ट होता है, उसमें माउस भी चल जाता है, उसमें कीबोर्ड भी चलता है, उसमें इनपुट आउटपुट दोनों चलते हैं आपके, प्रिंटर भी चल जाता है, मतलब वो मल्टी पोर्ट कहलाता है एक टाइप का आपका। 1970 जिसने दिया है उसका बिल्कुल ठीक आंसर है, ठीक है ना। 1970 is the right answer. Actually TCP का मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है, ये आपको मैंने कल भी बताया था, ये ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर होता है। और अगर मैं बात करूं टीसीपी जो है ना वो आया था 1970 के अंदर और लेके आए थे फादर ऑफ computer जिनका नाम विनीत सर्फ है ना, वही इसको लेके आए थे, उन्हीं की ही ये then है, याद रखना आप लोग, ठीक है।
चलो डियर, आज के इस पर्टिकुलर सेशन को हम लोग यहीं पे ही जो है ना वो वाइंड अप कर देते हैं, क्योंकि हमारी आज की सभा यहीं पे ही समाप्त होती है। कल मिलेंगे आप लोगों से सेम टाइम सेम जगह, ठीक है ना। तो आप लोग कल ज़रूर आना, शाम को छः बजे से लेके और सात बजे तक आप लोगों को पढ़ाएंगे। ये सात बड़े जल्दी बजते हैं वैसे यार, ठीक है ना, मुझे तो मज़ा आ रहा था वैसे पढ़ा के। खैर, अब आप लोग जो है ना अपना ख्याल रखिएगा और एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि आप मेरा कोड है COUPON Code सुनील, इस कोड का ज़रूर यूज़ करिएगा। इसके अलावा आप लोग दोस्तों जो है ना वो मेरा टेलीग्राम चैनल है उसे भी ज्वाइन कर लेना, सुनील सर testbook, ठीक है ना, सुनील सर testbook जो है ना ये मेरा टेलीग्राम हैंडल है, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और इस यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप लोगों को रेगुलरली जो है ना वो वीडियोज़ मिलती रहे टाइम टू टाइम। ये सेशन कैसा था इसके लिए आप लोग मुझे जो है ना वो जवाब दे सकते हैं कमेंट में, फीडबैक में। बहुत अच्छा लगेगा अगर आप फीडबैक देंगे तो। राधे राधे आप सभी को, और किसी का कोई डाउट है तो भी पूछ सकते हो मुझसे आप।